आदन्य प्रधान मंत्र जी, नमस्कार, मेरा नाम मधुमिता सेन गुपता है, मेरा बेटा कक्षा नवी का छात्र है, महोदै, पहले मेरा बेटा पढ़ाई में बहुत अच्छा था, टीचर्स अप्रिशेट करते थे, लेकिन अभी कुछ समय से, ऑनलाइन गेम्स की तरफ उसक परहाई पर फरक पर रहा है, मैंने उसे बहुत समझाने की कोशिश की है, लेकिन मुझे लगता है, मैं असफल हूँ, कृप्या मेरा मार्क दर्शन कीजिए, कि मैं इस स्थिती को कैसे समालूँ, धन्यवाद, पारिनी, कृप्या इस पर अपने विजार प्रकट करें, यह पबजी वाला है, क्या, जा तो फ्रेंट लाइन वाला होगा, यह समस्या भी है, समाधान भी है, हम यह चाहें कि हमारे बच्चे टक्लोलोजी से दूर चले जाए, फिर तो वो एक प्रकार से अपने सारी जिंदिगी से प्रकार से पीछे की तरब जाना शुरू होगा, और इसलिए उसको यह टक्लोलोजी के समद में प्रोथसाहित करना चाहिए, लेकिन उस टक्लोलोजी का क्या उप्योग करता है, क्या टक्लोलोजी उसको रोबोर्ट बना रही है क्या, या इंसान बना रही है, अगर माबाप थोड़ी रूची ले, कभी खाना खाते समय चर्चा करे टक्लोलोजी की, बताई भई इन दिनों क्या चल रहा है, टक्लोलोजी के खेतर में क्या नहीं आया है, किस प्रकार के नहीं नहीं एप्स आये हैं, इसमें क्या होता है, तो इस बच्चे को लगेगा, कि मैं जो कर रहा हूँ, मेरे बाबाप हो सकता है, मेरी मदद करेंगे, तो पहला काम तो, आप किसी को रोग रहे, मैं देख रहा हूँ, यहां करीब करीब हर एक के हाथ में मोबाइल फोन है, हो सकता है, कुछ लोग यहां प्रदान मंदिर के कारेकम में होंगे, लेकिन कोशिश करते होंगे, दोस्त को बताने के लिए, मैं यहां बैठा हूँ, इससे क्या होता है, धीरे धीरे हम सिकूर्टे चले जा रहे हैं, टेक्नोलोजी, हमें अगर सिकूर्ट देती है, हमें नेरो बना देती है, हमारी सोज भी बड़ी नेरो बन जाती है, तो शायद हमें जीवन को बहुत बड़ा नुक्शान हो रहा, टेक्नोलोजी का उप्योग हमारे एक्सपांसंसिट के लिए होना चाहिए, मेरे सामर्थ हमें बड़ोतरी के लिए होना चाहिए, और इसके लिए टीचर्स ने भी बार बार इन विश्वों की चर्चा करते रहना चाहिए, और इसके लिए होना चाहिए,